नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूं। कुछ दिनों से BIHAR के माननीय शिक्षा मंत्री और additional chief secretary education के बीच असहज स्थिति। BIHAR में शिक्षा व्यवस्था को लेकर माननीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर साहब लगातार प्रयत्नशील हैं। जब से उन्होंने पदभार ग्रहण किया तब से वे शिक्षा व्यवस्था की बेहतरी के लिए, चाहे प्राइमरी से लेकर यूनिवर्सिटी तक के लिए वो चिंतित रहे। अभी जब लगभग एक माह पूर्व BIHAR के चर्चित आईएएस श्री के के पाठक ने योगदान दिया additional chief secretary के रूप में, तो निश्चित रूप से उसी समय लगने लगा था कि शिक्षा विभाग में एक हलचल पैदा होगी और हलचल पैदा हुई, चाहे वो प्राथमिक विद्यालय हो, मध्य विद्यालय हो, माध्यमिक विद्यालय हो, उच्च माध्यमिक विद्यालय हो, संबद्ध उच्च विद्यालय हो, संबद्ध कॉलेजेज हों, कंस्टिट्यूएंट कॉलेजेज हों, यूनिवर्सिटी हों और सचिवालय स्तर, सभी जगह। और जैसी कि उम्मीद थी हलचल शुरू हुई। वैसे भी हम लोग ये देखते रहे हैं कि माननीय जनप्रतिनिधियों के द्वारा भी स्कूल की व्यवस्था, कॉलेज की व्यवस्था के लिए खासकर जो सत्र नियमित नहीं हो पाते उस पर चर्चा होती रही है, चिंताएं जाहिर की जाती रही हैं। इसी तरह जो नियमित जो पढ़ाई होनी चाहिए उसके लिए भी चिंता जाहिर की जाती रही है। और सबसे विकट समस्या जो उपस्थिति की है, ये भी मामले सदा जनप्रतिनिधियों के द्वारा उठाए जाते रहे हैं। Additional chief secretary साहब ने विभाग में योगदान देते ही उन्होंने ध्यान दिया सफाई व्यवस्था पर, शौचालय की व्यवस्था पर, उपस्थिति पर, चाहे वो प्राइमरी education से सेकेंडरी education की स्थिति हो या कॉलेज की स्थिति हो या यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हों या सचिवालय स्तर के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हों, सभी जगह उन्होंने प्रयास किया कि सब जगह स्थिति में निरंतर सुधार हो। और ये जो आ, बातें आती हैं कि पढ़ाई अच्छे से नहीं हो रही है, उपस्थित ने उपस्थिति में दिक्कत हो रही है, इसमें सुधार होने लगा है निश्चित तौर पर। मैं यहाँ पर यह चर्चा करना चाहूँगा कि कॉलेजेज में तो खैर चूँकि सभी बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ पर प्राइवेट वाली स्थिति नहीं है। लेकिन जहाँ उच्च माध्यमिक विद्यालय तक की स्थिति है, उसमें जो सरकारी विद्यालय है, प्राइमरी से लेकर सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी तक है ये उच्च विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय तक, वहाँ पे समाज के जो कमज़ोर तबके हैं, आर्थिक दृष्टिकोण से हों, सामाजिक पृष्ठभूमि जिनकी कमज़ोर है, वही बच्चे उस वैसे ही परिवारों के बच्चे वहाँ पढ़ते हैं। और वही बच्चे न केवल हमारे Bihar का भविष्य हैं, वरन हमारे देश का भविष्य हैं। मैं समझता हूँ कि इस राज्य की बेहतरी के लिए, इस राज्य के बच्चों के भविष्य के लिए माननीय शिक्षा मंत्री और ADDITIONAL CHIEF SECRETARY EDUCATION के बीच सामंजस्य बैठना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात है कि माननीय मुख्यमंत्री Bihar ने तुरंत इस पर संज्ञान लिया और आज दोनों की बुलाहट हुई। माननीय मुख्यमंत्री जी के आवास पर वहाँ पर बातें हुई हैं और Bihar की जनता ये उम्मीद करती है कि EDUCATION MINISTER और ADDITIONAL CHIEF SECRETARY EDUCATION के बीच सामंजस्य बैठेगा और कोई असहज स्थिति अब आने वाले दिनों में नहीं आएगी और Bihar की शिक्षा व्यवस्था दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। यहाँ पर मैं ये चर्चा करना चाहूँगा कि श्री के के पाठक साहब चूँकि Bihar के काफ़ी चर्चित आईएएस रहे हैं और उनकी कार्य प्रणाली इस तरह की है कि जिसमें कुछ लोगों को काफ़ी असहजता होती है, लेकिन उन्हें भी इस बात को यह मानकर ही चलना पड़ेगा कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जो इलेक्टेड बॉडी हैं उनका हाथ प्रोटोकॉल में हमेशा उनका स्थान ऊपर होता है। इसीलिए किसी भी तरह से ऐसी स्थिति नहीं आनी चाहिए और कहीं भी संवादहीनता की स्थिति नहीं आनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये जो स्थिति पैदा हुई, जो अखबारों में आई, टीवी चैनल्स में आई, न केवल Bihar वरन ये पूरे देश में चर्चा का विषय हुआ, ये अच्छी चीज़ नहीं है। और अब माननीय मुख्यमंत्री जी के इंटरवेंशन के बाद ये स्थिति बदल जाएगी और कल से दोनों पक्ष एकदम पूरी तरह तालमेल बिठाकर Bihar की शिक्षा व्यवस्था को सुधारने का काम करेंगे। इसी में राज्य का हित है, इसी में देश का हित है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बस टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।